हेलो एवरीवन, आप सभी का Cheezy Code में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Module, Provides और binds के बारे में बात करेंगे, देखेंगे कि ये है क्या, इनको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं और भी बहुत कुछ। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि जो हमारी यूज़र रजिस्ट्रेशन सर्विस है वो यूज़र रिपोजिटरी का यूज़ करती है यूज़र को स्टोर करने के लिए, और नोटिफिकेशन सर्विस का यूज़ करती है यूज़र को नोटिफिकेशन भेजने के लिए। तो ये जो यूज़र रिपोजिटरी है ये हमारा एक interface है। इसके लिए हमारे पास दो इंप्लीमेंटेशन है, या तो आप सीक्वल में स्टोर कर सकते हो यूज़र को या आप फायरबेस में स्टोर कर सकते हो। तो आपको बताना है कि कौन सी रिपोजिटरी आप यूज़ करना चाहते हो। सिमिलरली नोटिफिकेशन सर्विस के लिए भी हमारे पास दो इंप्लीमेंटेशन है, या तो आप ईमेल भेज सकते हो यूज़र को या आप मैसेज भेज सकते हो कि आप रजिस्टर हो चुके हो। तो ये भी हमारा एक interface है। तो अगर इसे बिल्ड करेंगे तो यहाँ पे ये मिसिंग बाइंडिंग की एरर आएगी, क्योंकि उसे पता नहीं है यूज़र रिपोजिटरी के लिए कौन सी इंप्लीमेंटेशन को यूज़ करना है, सीक्वल वाली इंप्लीमेंटेशन को यूज़ करना है या फायरबेस वाली इंप्लीमेंटेशन को यूज़ करना है। सिमिलरली नोटिफिकेशन सर्विस के लिए भी यही पंगा है कि इसकी मिसिंग बाइंडिंग है, उसको पता नहीं है नोटिफिकेशन सर्विस के लिए कौन सा ऑब्जेक्ट बनाना है। तो अब हमने डैगर को बोला कि हमें यूज़र रजिस्ट्रेशन सर्विस का ऑब्जेक्ट चाहिए, तो उसने कहा ठीक है मैं आपके लिए ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दूंगा, बट आप बस मुझे ये बता देना कि यूज़र रिपोजिटरी के लिए कौन सी इंप्लीमेंटेशन पिक करनी है और नोटिफिकेशन सर्विस के लिए कौन सी इंप्लीमेंटेशन पिक करनी है, क्योंकि ये दोनों जो है हमारे ये interface हैं और interface का हम लोग ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते हैं, तो हमें एक ऐसी क्लास का ऑब्जेक्ट पास करना होगा जो इस interface को इंप्लीमेंट करती है। तो ये चीज़ हमें डैगर को बतानी पड़ेगी कि भैया जब भी तेरे पास यूज़र रिपोजिटरी के लिए रिक्वेस्ट आए ना, मतलब इस interface के लिए रिक्वेस्ट आए, तो मैं तुझे बताऊंगा कि इन दोनों में से कौन सी इंप्लीमेंटेशन यूज़ करनी है, तो वो वाली इंप्लीमेंटेशन यूज़ कर लेना। सिमिलरली नोटिफिकेशन सर्विस के साथ भी यही होगा, क्योंकि ये हमारा interface है तो इन दोनों क्लासेस में से कोई ऑब्जेक्ट हमें बताना पड़ेगा। तो I hope आपको ये मिसिंग बाइंडिंग वाली एरर का मतलब समझ में आ रहा होगा, क्योंकि नोटिफिकेशन सर्विस के लिए कोई बाइंडिंग डिफाइन नहीं करी है आपने कि भैया जब भी नोटिफिकेशन सर्विस की रिक्वेस्ट आए तो ये वाला ऑब्जेक्ट पास करना है। इसलिए डैगर ने आपको एरर दे दी कि भैया मुझे पता नहीं है, आपने यहाँ पे नोटिफिकेशन सर्विस की रिक्वेस्ट रेज करी है, मुझे पता नहीं है इसके लिए कौन सा ऑब्जेक्ट बनाना है। तो वो मुझे सजेस्ट कर रहा है कि भैया आपको यहाँ पे एट द रेट Provides का यूज़ करना है। तो देखते हैं इसको फिक्स कैसे करेंगे। तो एक बार वापस इमेज पे चलते हैं। तो ये इमेज बार बार आ रही है बट समझने के लिए थोड़ी सी ईजी पड़ती है। तो कंज्यूमर ने कंपोनेंट से बोला मुझे कुछ ऑब्जेक्ट्स चाहिए, क्या आप प्रोवाइड कर सकते हो? तो उसने कहा हाँ प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो उसने चेक किया क्या वो कुछ कंस्ट्रक्टर कॉल कर सकता है। तो यहाँ पे हमने देखा था कि हम लोग एट द रेट इंजेक्ट का यूज़ करते हैं, मतलब ऐसे कंस्ट्रक्टर्स जिनको हम लोग डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं, मतलब कंपोनेंट उनको डायरेक्टली कॉल कर सकता है और वो ऑब्जेक्ट्स बना के दे देगा। बट कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स भी होंगे जिनको कंपोनेंट डायरेक्टली क्रिएट नहीं कर पाएगा, तो उसके लिए हम लोग इन मॉड्यूल्स का यूज़ करेंगे। तो ऐसे कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं? फॉर एग्जांपल आपका एक interface हो गया, तो interface के लिए आपको बताना पड़ेगा कि कौन सी इंप्लीमेंटेशन लेनी है आपको, या आपकी कोई abstract क्लास है, या उस ऑब्जेक्ट के लिए हमें Builder pattern का यूज़ करना है, या कोई और तरीका है ऑब्जेक्ट को क्रिएट करने का। तो उन्हीं चीज़ों के लिए हम लोग Module का यूज़ करते हैं। तो कंपोनेंट इन सारे मेथड्स का यूज़ करके आपको ऑब्जेक्ट्स बना के देता है जो भी आपको रिक्वायर्ड है। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा कि Module का क्या यूज़ है। तो कोड पे चलते हैं और इसको इंप्लीमेंट करते हैं। तो यहाँ पे एक Module क्रिएट करते हैं। Module एक हमारी सिंपल क्लास होती है। तो यूज़र रिपोजिटरी के लिए यहाँ पे मैं नाम दूंगा यूज़र रिपोजिटरी Module, और इस पर हम लोग एक एनोटेशन लगाएंगे एट द रेट Module. तो ये हमारा एक Module डिफाइन हो चुका है और इसके अंदर मैं एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ गेट फायरबेस रिपोजिटरी।
और इस फंक्शन का जो रिटर्न टाइप होगा वो हमारा यूज़र रेपोजिटरी होगा, क्योंकि हमें यूज़र रेपोजिटरी का ऑब्जेक्ट चाहिए। तो इस फंक्शन का जो रिटर्न टाइप है वो यूज़र रेपोजिटरी है। तो इस तरीके से मैंने ये फंक्शन क्रिएट किया है यहाँ पे। अब इस यूज़र रेपोजिटरी के लिए मुझे कौन सा ऑब्जेक्ट चाहिए तो वो मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगा और उसको यहाँ पे रिटर्न करेंगे। तो यहाँ पे मैं रिटर्न करता हूँ फायरबेस रेपोजिटरी का। तो इस तरीके से हम लोग फायरबेस रेपोजिटरी का ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो जब भी यूज़र रेपोजिटरी के लिए रिक्वेस्ट आएगी तो वो इसका ऑब्जेक्ट बना के रिटर्न कर देगा। और इस मेथड पे भी मुझे एक एनोटेशन लगानी होगी एट द रेट Provides. तो इस तरीके से हम लोग Module और Provides का यूज़ करते हैं। तो Provides का मतलब ये है कि जब भी आपको यूज़र रिपोजिटरी की ज़रूरत पड़ेगी तो ये वाला जो फंक्शन है वो आपको ये ऑब्जेक्ट प्रोवाइड करेगा। तो इसी तरीके से हम लोग दूसरा Module भी बनाएंगे जो कि हमारा नोटिफिकेशन सर्विस का Module होगा। तो यहाँ पे मैं इसको नाम देता हूँ नोटिफिकेशन सर्विस Module, और इस पर भी हम लोग एक एनोटेशन लगाएंगे एट द रेट Module की। और इसके अंदर भी हम लोग एक फंक्शन डिफाइन करेंगे गेट मैसेज सर्विस, जिसका रिटर्न टाइप जो होगा वो हमारा नोटिफिकेशन सर्विस होगा। तो इस तरीके से नोटिफिकेशन सर्विस की जब भी रिक्वेस्ट आएगी तो हमारा ये वाला फंक्शन कॉल होगा और यहाँ पे मैं ऑब्जेक्ट रिटर्न करूँगा मैसेज सर्विस का, और इस पर हम लोग एनोटेशन लगाएंगे एट द रेट Provides. अब ऑब्जेक्ट क्रिएशन के टाइम पे अगर आपको कुछ और भी कोड एग्जीक्यूट करना है तो वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। ये हमारा एक नॉर्मल फंक्शन ही है, ये जस्ट एक ऑब्जेक्ट बना के रिटर्न कर रहा है। अब उस ऑब्जेक्ट पे क्या प्रोसेसिंग करी है आपने या क्या प्रोसेसिंग करनी है आपको, वो आपके ऊपर डिपेंड है। फॉर एग्जांपल अगर मुझे रूम डेटाबेस का ऑब्जेक्ट बनाना है और उसको प्री पॉपुलेट करना है तो यहाँ पे मैं अपना रूम डेटाबेस का ऑब्जेक्ट बना सकता हूँ और उसको प्री पॉपुलेट करने का जो लॉजिक है वो यहाँ पे एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। तो इस तरीके से ही हमारा Provides मेथड काम करता है। Provides का मतलब ये है कि आपको ये ऑब्जेक्ट प्रोवाइड करेगा। जो भी आप इससे ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट कर रहे हैं वो आपको ये ऑब्जेक्ट प्रोवाइड करेगा। वो कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं वो आपके ऊपर है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब ये दोनों जो मॉड्यूल्स हैं उसकी एंट्री हमें अपने कंपोनेंट पे भी करनी होगी, जिससे कंपोनेंट को पता चल जाए कि भैया ये दोनों मॉड्यूल्स हैं, इसके थ्रू आपको ऑब्जेक्ट्स बनाने हैं। तो अपने कंपोनेंट पे चलते हैं और इस कंपोनेंट एनोटेशन पे हमारे पास एक मॉड्यूल्स की प्रॉपर्टी होती है, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम लोग अपना एरे पास करेंगे। तो हमारा Module है user repository module colon colon class. Similarly हमारे पास एक नोटिफिकेशन सर्विस के लिए Module है, तो उसको हम लोग यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो इस तरीके से जो हमारा कंपोनेंट है वो अब इन दोनों मॉड्यूल्स को भी यूज़ करेगा ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करने के लिए। तो इस कंपोनेंट के अंदर मैंने यहाँ पे मॉड्यूल्स डिफाइन किए हैं और इन मॉड्यूल्स के अंदर हमारे पास तरीका है जिसके थ्रू हम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। तो हमारे कंपोनेंट को पता चल गया कि इन इन तरीकों से आप ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर सकते हो। जिस तरीके की रिक्वेस्ट आएगी मैं उस हिसाब से सर्व करूँगा। तो एक बार बिल्ड करके देखते हैं कि हमारा कोड चल रहा है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्ड सक्सेसफुल हो चुकी है। तो रन करते हैं एक बार। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं। इस बार ये जो हमारा यूज़र है वो फायरबेस में स्टोर हुआ है और यहाँ पे उसने मैसेज सेंड किया है, क्योंकि यहाँ पे हमने नोटिफिकेशन सर्विस में मैसेज सर्विस का ऑब्जेक्ट बनाया था और यूज़र रिपोजिटरी Module में हमने फायरबेस का ऑब्जेक्ट बनाया था। तो यहाँ पे उसने सेव जो किया है वो फायरबेस में किया है और यहाँ पे नोटिफिकेशन के लिए मैसेज का यूज़ किया है। तो इस तरीके से हम लोग Module एनोटेशन और Provides एनोटेशन का यूज़ करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और binds के बारे में बात करते हैं। अब सपोज मुझे अपने यूज़र को फायरबेस में स्टोर नहीं करना है, मुझे अपने डेटाबेस में ही स्टोर करना है। तो यहाँ पे हमें फायरबेस की जगह सीक्वल रिपोजिटरी का यूज़ करना होगा।
बट सीक्वल रिपोजिटरी का जो ऑब्जेक्ट है वो डैगर खुद से क्रिएट कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे हमने एट द रेट इंजेक्ट का यूज़ किया हुआ है, तो डैगर को पता है कि सीक्वल रिपोजिटरी का ऑब्जेक्ट कैसे बनाना है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इस तरीके से हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे कि भैया जब भी आप इस फंक्शन को कॉल करो तो हमें सीक्वल रिपोजिटरी का ऑब्जेक्ट पास कर देना। तो डैगर जब भी इस फंक्शन को कॉल करेगा तो वो चेक करेगा क्या इसके पैरामीटर्स में कोई ऐसी डिपेंडेंसी है जो मैं सर्व कर सकता हूँ। तो उसने कहा हाँ, सीक्वल रिपोजिटरी का आप ऑब्जेक्ट बना सकते हो, तो वो हमें बना के दे दो। और इसी ऑब्जेक्ट को हम लोग यहाँ से रिटर्न कर देंगे और इस फंक्शन को भी रीनेम कर देते हैं, गेट सीक्वल रिपोजिटरी कर देते हैं। तो इस तरीके से हम लोग सीक्वल रिपोजिटरी का ऑब्जेक्ट रिटर्न करेंगे, क्योंकि डैगर जो है वो खुद से इस ऑब्जेक्ट को क्रिएट कर सकता है, तो वो हमारे लिए इस ऑब्जेक्ट को पास करेगा और उसी को हम लोग यहाँ से रिटर्न कर रहे हैं। तो एक बार इसको रन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप सक्सेसफुली रन हो चुकी है और हमारा जो यूज़र है वो डेटाबेस में स्टोर हो रहा है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो अगर इसे सिंपल शब्दों में बोलूँ, सबसे पहले डैगर से बोल रहे हैं कि हमें सीक्वल रिपोजिटरी का ऑब्जेक्ट बना के दे, तो उसने ऑब्जेक्ट बना के दे दिया और इस फंक्शन के अंदर हम लोग उसको डायरेक्टली रिटर्न कर रहे हैं। तो डैगर ने कहा ठीक है, इसके लिए एक और तरीका भी है, इस फंक्शन को आप थोड़ा सा और रीडेबल बना सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, इस यूज़र रिपोजिटरी को इस ऑब्जेक्ट के साथ बाइंड कर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग कोई भी कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं, जो ऑब्जेक्ट हमें डैगर ने बना के दिया है उसी को रिटर्न कर रहे हैं। तो बेसिकली हम लोग यूज़र रिपोजिटरी को बाइंड कर रहे हैं इस ऑब्जेक्ट के साथ जो हमारे लिए डैगर ने क्रिएट किया है। तो इसके लिए हमारे पास एक और तरीका भी है जिसके लिए हम लोग @binds एनोटेशन का यूज़ करते हैं। तो इस एट द रेट Provides की जगह हम लोग यहाँ पे @binds एनोटेशन का यूज़ करेंगे और ये वाली जो हमारी फंक्शन की बॉडी है इसको भी यहाँ से रिमूव कर देंगे और ये जो हमारा फंक्शन होगा वो हमारा एक abstract फंक्शन होगा। अब क्लास के अंदर कोई भी एक फंक्शन abstract होगा तो हमारी क्लास भी abstract होगी। तो मैं अपनी क्लास को abstract बना देता हूँ। तो इस तरीके से हमारी क्लास भी abstract हो चुकी है। तो इस तरीके से हम लोग @binds एनोटेशन का यूज़ करते हैं। यहाँ पे आप इसका नाम भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे आप इसको बाइंड सीक्वल रिपोजिटरी कर सकते हैं, बट डैगर में फंक्शन के नाम मैटर नहीं करते हैं, जो उनका डेटा टाइप है वो मैटर करता है। तो अगर इसे सिंपल शब्दों में बोलूँ तो आपकी ये जो @binds एनोटेशन है उससे मतलब ये है कि आपकी जो ये यूज़र रिपोजिटरी है उसको आपने बाइंड कर दिया है सीक्वल रिपोजिटरी के साथ। क्योंकि सीक्वल रिपोजिटरी को ऑब्जेक्ट डैगर खुद से बना सकता है, इसलिए हमने यहाँ पे एट द रेट @binds का यूज़ किया है। अगर वो खुद से नहीं बना पाएगा तो यहाँ पे हमें एट द रेट Provides का यूज़ करना होगा। तो ये फ़र्क है एट द रेट Provides और एट द रेट बाइंड में। और जितने भी हमारे ये @binds वाले फंक्शन होते हैं वो abstract ही होते हैं, क्योंकि इसके लिए हमें ऑब्जेक्ट क्रिएट करने की ज़रूरत ही नहीं है। हमने डायरेक्टली उसे बता दिया कि भैया जब भी यूज़र रिपोजिटरी की ज़रूरत पड़े तो सीक्वल रिपोजिटरी को ले लियो। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो अगर मैं इसको यहाँ पे बिल्ड करता हूँ तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं, सेम आउटपुट आ रहा है, यूज़र जो है वो डीबी में ही सेव हुआ है और यहाँ पे मैसेज सेंड हो चुका है। तो इस तरीके से हम लोग @binds एनोटेशन का यूज़ करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आपका कोई सजेशन है तो हमें कमेंट्स के थ्रू बताएं। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ गुड गुड बनना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 IT.